तो OLL series में अब तक हमने तीन कैटेगरीज देख ली हैं। आज हम इस वीडियो में और तीन कैटेगरीज देखने वाले हैं। तो टोटल हमारे छः एल्गोरिथम इस वीडियो में और कवर हो जाएंगे। तो जो पहली कैटेगरी हम देख रहे हैं वो है Square Shape. तो इसमें दो ही केसेस होते हैं और इसमें आपको दिख रहा है क्लियरली कि इस तरीके से एक स्क्वायर बना होता है। तो इन दोनों केसेस को हम किस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इसमें क्या है, अगर हम इसको इस तरीके से रखेंगे हमारे राइट बैक में तो हमें यहाँ पे इस तरीके से दिखेगा, यहाँ पे एक एम्प्टी स्पेस होगी। और इस वाले में क्या, अगर हम इसको भी ऐसे ही रखें तो यहाँ पे ये दोनों इस तरफ हैं, देखो इन दोनों में ये फ़र्क है। तो इसमें क्या होता है, हम इसको इस तरीके से रखते हैं जिससे ये बैक में इस तरीके से हो जाता है। तो इसका मतलब आप समझ गए हो कि हम इसमें जो एल्गोरिथम लगाएंगे ना उसका बैक वर्जन इसमें लगाएंगे। इसमें हम जो एल्गोरिथम लगाते हैं वो इस तरीके से कुछ लगाते हैं, अभी आपको दिख जाएगा, और इस वाले में हम वो बैक से लगाएंगे। तो इन दोनों केसेस को सॉल्व करने के लिए आपको एंटी सून याद होना चाहिए, और एंटी सून वैसे आपको याद होगा भी, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार उसको याद करने की ट्रिक याद दिला दूँ। उसमें हम किस तरीके से याद करते थे, हम इस वाले F12 pair की मदद लेते थे, इसको इस तरीके से निकालते थे और उसके बाद यहाँ पे लाके यहाँ इंसर्ट कर देते थे। ये था हमारा एंटी सून। अब इसी तरीके से जैसे हमने फ्रंट से एंटी सून किया वैसे ही हम बैक से एंटी सून भी कर सकते हैं। इस तरीके से इस F12 pair को निकाला, उसके बाद इसे यहाँ पे रख के इसे इंसर्ट कर दिया। तो ये हमारे दो तरीके के एंटी सून है। तो इसमें क्या होगा, इसको हम इसी तरीके से होल्ड करेंगे और ये एम्प्टी स्पेस हमारे फ्रंट में है तो इसमें हम फ्रंट एंटी सून लगाएंगे। बस फर्क क्या होगा कि इसमें जो हम एंटी सून लगाएंगे उसका पहला मूव और आखिरी मूव डबल होगा, यही फर्क है। तो इसको हम बोल सकते हैं फैट एंटी सून। तो कुछ इस तरीके से होगा। और इसमें क्या होगा, इसको हम इसी तरीके से होल्ड करेंगे, बैक में है तो इसमें हम बैक एंटी सून लगाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से हमारा oll सॉल्व हो जाएगा। वैसे इस वाले केस में PLL भी सॉल्व हो गया, वो मैंने इस हिसाब से सेटअप किए हुए थे, उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मेन आपको इन दोनों का एल्गो याद हो गए, एक बार हम FingerTricks देख लेते हैं। तो सिंपल सा वैसे ये फंड है कि आपको जब भी स्क्वायर दिखेगा ना, आप उसको अपने राइट में रखोगे। अगर आप इस तरीके से राइट में रखते हो तो यहाँ पे एम्प्टी आना चाहिए, अगर आप इस तरीके से राइट में रखते हो तो यहाँ पे एम्प्टी आना चाहिए। जो इस केस में नहीं आ रहा है तो इसे हम ऐसे रखेंगे। अब इस वाले केस में अगर हम इसे इस तरीके से राइट रखते हैं तो यहाँ पे दो की लाइन है जो नहीं होनी चाहिए, तो हम इसको इस तरीके से रखेंगे कि यहाँ पे इस तरीके से एम्प्टी हो, ठीक है। अब अगर हमारे ये इस तरीके से फ्रंट वाला एम्प्टी आ रहा है तो हम फ्रंट वाला एल्गो लगाएंगे जिसकी FingerTricks कुछ इस तरीके से होंगी। और अगर हमारे बैक में एम्प्टी आ रहा है तो हम इस तरीके से करेंगे जिसकी FingerTricks कुछ इस तरीके से होंगी। इस तरीके से हमारा थंब ऊपर ले जाके, तो इस तरीके से आप इन दोनों केसेस को काफ़ी फास्ट एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब हम बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट कैटेगरी पे। तो हमारी नेक्स्ट कैटेगरी का नाम है कॉर्नर सॉल्व। इसमें हमारे ये दोनों केसेस होते हैं, आपको दिख रहा है हमारे सारे कॉर्नर जिसमें सॉल्व हो रखे हैं। तो इन दोनों को सॉल्व करने का एक बेसिक सा तरीका है, पहले आपको वो बताता हूँ। इन दोनों में हमें करना है, इसे तो हम इस तरीके से ही होल्ड करेंगे कि ये दोनों जो सॉल्व नहीं है वो इस तरीके से हो, और इसे हम ऐसे होल्ड करेंगे। अब इन दोनों में बेसिक सा ये तरीका है कि हम सबसे पहले करेंगे सेक्सी मूव। सेक्सी मूव करके इस F2 pair को यहाँ से निकाल लेंगे और उसके बाद इनवर्स सेक्सी करके इसको यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। दोनों में यही तरीका है, बस कुछ चेंजेस हैं वो देख लेते हैं हम कैसे चेंजेस हैं। तो इसमें क्या होगा, हम पहले सेक्सी मूव करके इसे निकालेंगे, उसके बाद इस तरीके से इसे डबल कर देंगे और फिर इनवर्स सेक्सी करके इसे इंसर्ट करेंगे। ये था हमारा फ़र्क है, वही बेसिक फंडा लगाया कि पहले सेक्सी मूव से निकाला फिर इनवर्स सेक्सी से इंसर्ट किया। अब इस वाले में क्या होगा, हम सेक्सी मूव से तो निकालेंगे लेकिन डबल ही निकालेंगे। हमने क्या किया, इस तरीके डबल लेयर को ही निकाल लिया, उसके बाद इसे सिंगल बना के फिर इसे इंसर्ट कर दिया इन्वर्स एक्सी से। तो आपको इन दोनों में फ़र्क समझ में आ गया होगा, याद भी हो गए होंगे। अब एक बार आप फिंगर tricks देख लो, नहीं समझ आया तो एक बार वीडियो रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो। तो इस वाले केस की फिंगर ट्रिक कुछ इस तरीके से होगी, इस तरीके से करेंगे हम, और फिर इस वाले की फिंगर ट्रिक कुछ इस तरीके से होगी। हम ये डबल निकालेंगे, उसके बाद इस तरीके से करेंगे हम, और इन दोनों केसेस को हम फास्ट भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो उम्मीद है आपको ये दोनों केसेस भी याद हो गए होंगे। अब बढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट कैटेगरी पे। तो हमारी जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो है एम शेप कैटेगरी। इसमें इस तरीके से ये एम बन रहा होता है, इसमें ये दो ही केसेस होते हैं। अब इन दोनों में आपको फ़र्क दिख रहा है। इसको अगर हम इस तरीके से होल्ड करेंगे तो ये दो की लाइन यहाँ पे आ रही है, और इसको अगर हम इसी तरीके से होल्ड करें तो ये दो की लाइन यहाँ पे आ रही है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के मिरर केस अगर हम इस तरीके से देखें तो, तो इसमें सिंपली अगर हमने इसको इस तरीके से होल्ड किया और दो की लाइन यहाँ पे आ रही है, तो इसका एल्गो तो बहुत ईजी है याद करना। पहले इसे हटा देता हूँ और इसी को देखते हैं। तो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले इस एफ ट्वेल्व पेयर को यहाँ से निकालेंगे, उसके बाद इन्वर्स एक्सी करेंगे, उसके बाद इस एफ ट्वेल्व पेयर को यहाँ पे ला के स्लेज हैमर से इंसर्ट कर देंगे। तो अब आप एक बार इसकी फिंगर tricks भी देख सकते हो, और इसको हम थोड़ी फास्ट इस तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब हमारा ये वाला केस रह गया जिसमें अगर हमने इसको इस तरीके से होल्ड किया तो ये यहाँ पे होती है लाइन, तो इसको हम इस तरीके से होल्ड करेंगे और फिर हम ये एल्गो लगाएंगे। अब ये एल्गो मैं आपको जिस ट्रिक से याद करवाऊंगा ना, वो आपके आगे एक कैटेगरी आने वाली है पी शेप, तो उसमें भी आपके ये वाली ट्रिक एक केस में काम आएगी। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है, हमारे जो स्टार्टिंग के चार मूव है ना, बस वो थोड़े डिफिकल्ट हैं, उसके आगे का जो पार्ट है ना वो बहुत ईजी याद करना, और वही जो आगे का पार्ट है वो आगे एक और एल्गो आएगा पी वाले शेप में, उसमें भी काम आएगा। तो खैर मैं इसमें बताता हूँ हमें सबसे पहले स्टार्टिंग इस तरीके से करनी है। स्टार्टिंग का पार्ट आपको अपनी फिंगर tricks में डालना है इस तरीके से, आर प्राइम और एफ प्राइम इस फिंगर से और यू प्राइम, ये स्टार्टिंग का पार्ट है, आपको बस इसको अपनी फिंगर tricks में डालना है। ये किया हमने स्टार्टिंग का पार्ट, और उसके बाद करना है एफ टू इन दोनों फिंगर्स से। बस ये पार्ट है जिसमें कोई हमारी ऐसे स्पेशली पीसेस की मूवमेंट नहीं हो रही है। तो एक बार और देखते हैं स्टार्टिंग का पार्ट कुछ इस तरीके से होगा, आर प्राइम यहीं से पुश कर दो और यू प्राइम एफ टू, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इस एफ ट्वेल्व पेयर को लगाना है, और उसके बाद हमारे पास ये वाला एफ ट्वेल्व पेयर रह गया, इसे लगाना। अब इसे लगाने की सबसे कॉमन सेंस क्या हो सकती है, हम इस तरीके से इसे यहाँ पे लगा देंगे और उसके बाद हमें इसे सेव करते हुए इसे लगाना है ना, तो हम इस तरीके से लगा सकते हैं। तो आपको दिख रहा है हमारे एफ ट्वेल्व पेयर्स भी सॉल्व हो गए हैं और OLL भी सॉल्व हो गया। एक बार और देखते हैं, आपको अच्छे से आ जाएगा और ये वाली ट्रिक आपके आगे भी काम आएगी। तो इसको हम इस तरीके से होल्ड करेंगे, उसके बाद स्टार्टिंग का पार्ट है कुछ इस तरीके से और एफ टू, उसके बाद हमें इस वाले एफ ट्वेल्व पेयर को लगाना है बैक में, और उसके बाद हम इस वाले एफ ट्वेल्व पेयर को लगाएंगे। डन। फिंगर tricks भी देख सकते हो इस तरीके से है। तो हमने तीन कैटेगरीज और देख ली हैं, उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आई है तो आप फिर से एक बार वीडियो को देख सकते हो कि किस तरीके से हमें उस केस को होल्ड करना है, कैसे उसे समझना है, सब मैंने अच्छे से बता रखा है। टाइम स्टैम्प्स भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो आपको जो पर्टिकुलर पार्ट देखना है आप उसको भी देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में और केसेस के साथ। Thanks for watching, bye.